मेरा नाम है सुखराज आज इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाली हूँ नीविया मिल्क डिलाइट केरिंग रोस वाटर फेश वाश का यह जो फेश वाश है इसको मैं अपने फेस पे आपको यूज करके डेमो भी दिखाऊंगी ताकि आपको ना अच्छे से पता चले कि यह फेश वाश ना exactly कैसा है सबसे पहले बास कर लेते हैं इसकी पैकेजिंग की तो देख सकते हैं इस तरह कि छोटी सी जो है बॉटल में आता है यह बॉटल जो है काफी क्यूट सी है अब मैं आपको यह जो फेश वाश है इसको दिखा देती हूँ कि किस तरह का जो है आपको यह इस तरह कहुए जो है पुट सब्सक्रान के बात करो तो काफी जादा जो है वह क्रीमी टेक्शचर है अगर मैं इसकी का इस टोड़ी से मी लिक्विड टैप की जो है वह बुटनेस है यह जो फेश वाश है इसकी एक खासियत यह भी है कि यह ना सोप फ्री है इसे स्पेशली सेंस्टिफ स्किन लोग जो होते हैं उसके लिए बनाया गया है मार्केट में इसी के चार वेडियंट और आती हैं जो के डिफरेंट डिफरेंट स्किन के लिए बनाये गए हैं अगर आपकी स्किन जो है वो ओईली है तो आप ना नीविया का मिल्क डिलाइट बेसन फेश वाश जो है उसको यूज कर सकती है अगर आपकी स्किन जो है वो अक्ने प्रोन है तो आप नीविया का मिल्क डिलाइट टर्मनिक फेश वाश जो है उसको यूज कर सकती है अगर आपकी स्किन जो है वो नॉर्मल है तो आप नीविया का मिल्क डिलाइट साफरन फेश वाश जो है उसको यूज कर सकती है आप इस face wash की fragrance की बात कर लेते हैं तो guys इसकी fragrance जो है न वो काफी ज़ादा जो है वो अच्छी है इस face wash को अगर आप यूज करके अपने face को wash करेंगे न तो काफी देर तक वो जो fragrance है आपके face से जो है वो आती रहेंगी यह जो face wash है around 20 साल माने 2.5 years की जो है वो used before date के साथ में आता है ingredients की अगर बात करें तो आपने अपनी स्क्रीन पे चेक कर सकते हैं कि इसमें कौन-कौन से जो है वो ingredients है अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की यह जो मेरे हाथ में bottle है यह 100 ml की bottle है जिसकी cost है 165 रुपीज मैंने इससे online ना 149 रुपीज में खरीदा था product का link जो है आपको description में मिल जाएगा तो चलिए यह जो face wash है ना इसको मैं आपको use करके दिखाती हूँ क Из-स इसस दत्राम बहerverी करनें जा का प्र αυτή हो जो कहुए है आपको चलिए अपको भाता है ना और वो मैं गफ, आपको बहलन lifesी थ स लू़ा है कर चाफको कि उबर्स आपको यह जो फेश वाश है ना इसको यूस करने के बाद में मुझे नहीं अपना फेश जो है ना वहाँ सादा जो अभी सॉफ्ट एन स्मूध जैसा लग रहा है एक दम किसी तरह कि कोई इडिटेशन जो है वो मेरी स्किन में नहीं हो रही है जो फेश वाश है ना काफी जादा अच्छा है इसे मैं जरूर रेकोमेंड करूंगी आप भी इसे यूज करके देखें अगर आप मेरा वीडियो जो है आपको पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइकन शेयर करना मत भूलिएगा अगर आपने चानल को जो है सुस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर ले बेल आइकन जो है उसको दबाना मत भूलिएगा मैं आप से मनूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई